अफगानिस्तान और श्रिलंका के बीच खीले जा रहे एश्यकप 2023 के छटे मुकाबले में श्रिलंका को अपनी टीम में एक और लसित मलिंगा मिल गये हैं लेकिन आज इन्होंने अपनी गती से भी लसित मलिंगा की याद दिला दी जी हां मतीशा पाती राना को काफ़ अचा गेंदबाज माना जाता है लेकिन उनकी गती अब उनका एक्स फैक्टर भी बन गया है इस मुकाबले में जिस गती से उन्होंने गेंदबाजी कर आई है उसे देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि जैसे जैसे ये गेंदबाज अपने करियर में आगे बढ़ेगा ये गेंदबाज नई उचाईया में छूता जाएगा दरसल में आज इन्होंने अफगानिस्तान के विरुद एक ऐसा ओबर फेका जिसमें इन्होंने सभी को अपनी स्पीड से चोका दिया इतना ही नहीं इन्होंने जिस तरहा से अपने गेंदबाजी में परिवर्तन किया वो देखने के बाद ऐसा लग रहा था कि बहुत जल्द टीम में एक बाद फिर से लसित मलिंगा जैसा तेज गेंदबाज आने वाला है जो श्रिलंगा की टीम को गेंद से भी मैथ जीत कर देगा आपको बता दे कि अफगानिस्तान के बलेबाज रहमत शा के खिलाफ ग्यारवे उवर में पाथी राना ने 143 से लेकर 147 किलोमेटर प्रतिक घंटे के रफ्तार से गेंदबाजी की अब आप कहेंगे कि ये गेंदबाजी तो हर कोई कर लेता ही ये तो कोई बात नहीं हुई ये तो किनी तेज गेंदबाजी नहीं है लेकिन अगर श्रिलंगा के नजर से देखा जाए जहां उनके पास फिलहाल 130 से 135 किलोमेटर प्रतिक घंटे की रफ्तार से गेंद कराने व 146 दूसरी गेंद 147 इसके बाद उन्होंने 144, 45 और 143 अलग-अलग वेरियेशन से गेंदबाजी की इसके बाद उन्होंने आखरी गेंद 126 प्रतिक किलोमेटर घंटे की रफ्तार से पेकते हुए सभी को बताया कि वो कितने अच्छे गेंदबाज होने के साथ साथ वेरिये फेकने के साथ साथ स्लूर डिलिवरी भी बहुत अच्छी कर सकता है आपको बता दे कि सिर्फ एक्षन ही नहीं बलकि पाथिराना का तो गेंबाजी कराने का फूरा धंग लसित बलिंगा जैसा होता जा रहा है अगर आप मेरी बात से सहमती रखते हैं तो इस वीडियो को ल स्ट्राइब कर लिजी